अगर आप 15 से 16 लाख रुपए के प्राइस में कोई सेफेस्ट गाड़ी का टॉप मॉडल देख रहे हैं, जिसकी डायमेंशन बढ़िया रहनी चाहिए फीचर्स वाइज बढ़िया हो, और उसी के साथ गाड़ी के लुक्स भी बढ़िया रहने चाहिए। जब रोड पे चले तो मुड़ मुड़ के ज़रूर देखने चाहिए उस गाड़ी को। तो फिर आप tata nexon का टॉप मॉडल ले सकते हैं ब्लैक कलर में। आप देख सकते हैं लुक्स कितनी बढ़िया लगती है। ब्लैक कलर की बात तो अलग ही रहने वाली है इस गाड़ी की, जब बैक से एलईडी टेल लाइट ऑन हो जाती है। और इसी के साथ आपको इस कार में फीचर्स भी बढ़िया मिल जाएँगे, जैसे वेंटिलेटेड सीट्स हो गए थ्री कैमरा हो गया, और इसके अलावा काफ़ी प्रीमियम फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। Thirteen lakh seventy thousand rupees के एक्स प्राइस पर आपको एक कार मिल जाएगी। वैसे प्राइस में आपको वैसे गाड़ी तो काफ़ी सारी मिल जाएगी, पर लेकिन आपकी पहली नीड ये है कि गाड़ी सेफेस्ट रहनी चाहिए और उसी के साथ टॉप मॉडल भी हो तो आपको इसके अलावा कोई भी गाड़ी नहीं मिलेगी। कॉम्पैक्ट एसयूवी में बात कर रहा हूँ। तो चलिए फिर स्वागत हूँ मैं इस कार की। तो उस तरह की आपको इस कार में की मिल जाएगी। कीलेस एंट्री रहने वाली है, जिस पर आपको लॉक लॉक का मिल जाएगा कार की बूट को लॉक करने के लिए। फॉलो मी होम हेडलैम्प का गया बटन और यहाँ पर आपको टाटा का लोगो मिल जाएगा और दोनों की सेम रहेंगे इस कार की। और ये इस कार की फ्रंट प्रोफ़ाइल एलईडी मिल जाती है आपको यहाँ पर। डुअल फंक्शनिंग के साथ रहने वाली है। एलईडी इंडिकेटर्स भी आपको इसी में मिल जाते हैं। बीच में हो गया टाटा का लोगो एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स रहेंगे और LED fog lamps front parking sensors और कैमरा भी आपको फ्रंट में मिल जाएगा क्योंकि आपको इस कार में थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा दिया गया है। और ये इस कार की साइड प्रोफ़ाइल देखने में काफ़ी बढ़िया लगती है साइड से एलॉय व्हील्स की वजह से। ब्लैक कलर की कार पे डायमंड कट एलॉय व्हील्स पूरे गजब लग रहे हैं देखने में। सिक्सटीन इंच के रहने वाले हैं एलॉय व्हील्स 215 बाय 60 और 16 की प्रोफ़ाइल रहेगी। इन सब साइड होगी क्लैडिंग जो कि कार की पूरी बॉडी तक रहने वाली है। और यहाँ पर आपको हैशटैग डार्क की बैजिंग मिल जाएगी और ये रास्ता का ओआरवीएम इंडिकेटर भी आपको इसी पे मिल जाता है, नीचे साइड हो गया कैमरा थ्री सिक्सटी कैमरा ऐसा आपको बताया दिया। ए पिलर हो गया मैट ब्लैक कलर का, और वाइपर्स आपको प्रीमियम मिलने वाले हैं इस कार में, नॉर्मल से बढ़िया मिलेंगे। ऊपर साइड होगी रूफ रेस ब्लैक कलर में सनरूफ रहेगी, इस तरह का व्यू आता है वो मैं आपको दिखा दूँगा जब मैं इंटीरियर में चलूँगा। और रिक्वेस्ट सेंसर बटन मिल जाएगा आपको आगे डोर हैंडल पे। और ये इसका इंटीरियर जो कि डार्क कलर में रहने वाला है, फीचर से लोडेड रहेगा। अगर आप लोअर बैंड से कंपेयर कर रहे हैं तो काफी बढ़िया फीचर्स आपको इस कार के टॉप मॉडल में दिए जाते हैं। वेंटिलेटेड सीट जैसे फीचर्स भी मिल जाएँगे, इलेक्ट्रिकली एडजस्ट इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल वाले ओआरवीएम से आप लोग कंट्रोल दिए जाएँगे। फिर ये कंबाइन लुक बैक और साइड प्रोफ़ाइल की, जैसे आप देखते हैं जितनी बढ़िया इस कार की फ्रंट प्रोफ़ाइल लगती है उतनी बढ़िया आपको इस कार की बैक प्रोफ़ाइल लगने वाली है। इस कनेक्टिंग टेल लाइट की वजह से जब ऑन हो जाती है तो पूरी गजब लगती है इस कार की बैक प्रोफ़ाइल। जब रोड पे चलेगी तो मुड़ मुड़ कर जरूर देखने वाले हैं इस गाड़ी को इस एलईडी टेल लाइट की वजह से। और जब एलईडी इंडिकेटर्स ऑन हो जाते हैं ये ओवरऑल बैक प्रोफ़ाइल। ऊपर साइड हो गया shark fin antenna, rear spoiler, high stop lamp, rear defogger, बोलशा वाइपर जैसे फीचर्स मिल जाएँगे आपको इस कार में। वाइपर जो है वो अच्छे से हाइड कर रखा है नीचे की साइड। इसकी LED tail light, LED indicators रहेंगे, कनेक्टिंग एलईडी टेल लाइट है। टाटा का लोगो हो गया, रिवर्स पार्किंग कैमरा, nexon की बैजिंग हो गई, यहाँ पर स्पेस देकर लिखा गया है, रिफ्लेक्टर्स और बैकलाइट मिल जाएगी आपको नीचे की साइड और पार्किंग सेंसर्स। अब चलिए फिर मैं आपको इसका बूट दिखाता हूँ, फिर कितना स्पेस इस कार के बूट में ऑफर करा जाने वाला है। पार्सल ट्रे मिल जाएगी आपको यहाँ पर।
382 लीटर का आपको इस कार में बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पर हो गया लगेज लैंप, ये स्पेयर व्हील इस कार का 195 प्रोफाइल रहेगी, साइज सेम रहने वाला है, 16 इंच का ही रहेगा। ये तो बात रही इस कार के एक्सटीरियर के बारे में। जैसे आपने देखा सभी बढ़िया फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर मिल जाते हैं और इसी तरह जब इस कार के इंटीरियर को देखेंगे तो आपको काफी पसंद आने वाला है। फीचर्स से लोडेड रहेगा, जैसे वेंटिलेटेड सीट्स हो गई, वायरलेस चार्जिंग का फीचर हो गया, सनरूफ जैसे फीचर्स आपको इस वाले वेरिएंट में मिल जाते हैं। ऐसे ऐसे भी देखा आपने कितनी बढ़िया लगती है कार जब एलईडी टेल लाइट ऑन हो जाती है, फ्रंट से जब एलईडी डीआरएस ऑन हो जाती है। अगर आप इस कार को लोअर वेरिएंट से कंपेयर करेंगे तो आपको ज्यादा डिफरेंस तो नहीं दिख रहा होगा, जैसे बस सीसीटीवी कैमरा हो गया, ये भी आपको लोअर वेरिएंट से मिलते आ रहे हैं, पर लेकिन जो मेनली फीचर्स में डिफरेंस है वो आपको इस कार के इंटीरियर में दिखाई देगा। बस एक डिफरेंस ये है कि अगर आप इस कार के लोअर वेरिएंट से लेते हैं तो उसमें आपको बेसिक से वाइपर्स मिलेंगे, पर लेकिन इसमें आपको प्रीमियम वाइपर्स दिए गए हैं। फिफ्टी थाउजेंड रुपीज एक्सपेंसिव है ये वाला वेरिएंट अगर आप फियरलेस वेरिएंट से कंपेयर करेंगे तो। इसका हम आपको 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज रेवेट्रॉन इंजन मिल जाएगा, 1500 सीसी का, जो कि प्रोड्यूस करेगा 113 बीएचपी की पावर, 260 एनएम का टॉर्क, फोर सिलेंडर में रहती है कार। तो चलिए फिर आपको इसका इंटीरियर दिखाता हूँ, फिर इस तरह के फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर में ऑफर करे जाने वाले हैं। जैसे हमने आपको बताया था डार्क कलर में इस कार का इंटीरियर रहने वाला है, देखने में काफी प्रीमियम लगता है। वही पैटर्न आपको इस कार के डोर पे दिखाई देगा। यहाँ पर हो गए ओआरवीएम से कंट्रोल, डोर हो गया पियानो ब्लैक फिनिश का, ग्रैब हैंडल पर भी आपको यहाँ पर पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाता है। चारों पावर कंट्रोल्स हो गए, बटन स्पेस है, डॉक्यूमेंट स्पेस, स्पीकर और पडल लैंप। और बाहर से देखने में कुछ तरह का लगता है इंटीरियर इस कार का। अगर आप इस कार को ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में लेंगे तो उसमें आपको जेबीएल के स्पीकर्स भी मिल जाएंगे। ये मैनुअल ट्रांसमिशन में तो आपको उसमें नहीं मिलते हैं। ये driver side seat, driver seat adjustment का फीचर रिक्लाइन करने का मैनुअली करनी पड़ेगी आपको, और वेंटिलेटेड सीट जैसे फीचर्स मिल जाते हैं तो उसका बटन मिल जाएगा। वो ये रहा इस कार का बैक डोर, डोर हो गया पियानो ब्लैक फिनिश का, पावर विंडो कंट्रोल है, वाटर स्पेस, डॉक्यूमेंट स्पेस और स्पीकर। दूसरा का रहने वाला इंटीरियर इस कार का पूरा डार्क कलर का रहने वाला है। एक हम सभी फीचर्स को देखने वाले हैं, किस तरह के फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर में ऑफर करे जाएंगे। सबसे पहले स्टार्ट में इस कार के स्टीयरिंग व्हील से करूंगा। लेदर रैप आपको इस कार में स्टीयरिंग व्हील मिल जाएगा। यहाँ पर हो गया टाटा का लोगो, स्टीयरिंग कंट्रोल्स हो गए, क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर्स भी आपको इस कार में मिल जाते हैं। ये रहा इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा 10.25 इंच का। टेम्परेचर मॉनिटरिंग सिस्टम जैसे फीचर्स भी मिल जाएंगे। बीच में हो गया स्पीडोमीटर, कितना चलिए कार क्या माइलेज दे रही है, कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दिखती रहेंगी, कौन सा ड्राइव मोड लगा हुआ है, यहाँ पर टेम्परेचर, और ये रहा फ्यूल के लिए। और ये रहा ड्राइवर साइड एसी वेंट, ऊपर की साइड आपको यहाँ पर सिल्वर फिनिश मिल जाएगी, यहाँ पर लेदर फिनिश रहती है। ये रहा इसका सेंटर कंसोल 10.25 इंच का आपको उसमें एंड्रॉइड सिस्टम मिल जाएगा, जो कि एंड्रॉइड ऑटो पर कार प्ले के साथ रहेगा। यहाँ पर एसी वेंट्स हो गए, यहाँ पर आपको लेदर फिनिश मिल जाएगी जैसे आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे टच बटन, हजार लाइट का बटन हो गया कार की बूट को अनलॉक करने के लिए। आपको इस कार में थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा भी मिल जाता है, जैसे आप देखते हैं कुछ तरह की क्वालिटी रहेगी कैमरे की। थ्री सिक्सटी डिग्री में आप करना चाहते हैं तो आप उस तरीके से कर सकते हैं।
और टू डी का हो गया यहाँ पर। का ड्राइवर साइड सनवाइजर टिकट होल्डर मिल जाएगा। ऑटो डिमिंग I R B M है। यहाँ पर कैबिन लैम्प एलईडी में रहेगा। सनरूफ के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। इतने साइज़ की सनरूफ रहने वाली है जो कि पूरी ओपन हो जाएगी। एसओएस का बटन मिल जाएगा आपको यहाँ पर। वो यहाँ पर हो गया ट्वेल्व वोल्ट का बाबा सॉकेट, दो चार्जिंग पोर्ट हो गया, एक टाइप सी भी मिल जाएगा आपको यहाँ पर। सिक्स गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में रहेगा कुछ तरह का नोब है यहाँ पर हो गया piano black finish, drive modes मिल जाते हैं आपको यहाँ पर, सिटी इको एंड स्पोर्ट्स। यहाँ पर हो गया हैंड ब्रेक, ये राम रेस्ट विद स्टोरेज। ये इस कार की फ्रंट सीट जिसमें आपको मिल जाएँगे एडजस्टेबल हेडरेस्ट, लेदर सीट्स रहने वाली हैं इस कार की। वेंटिलेटेड सीट जैसे फीचर्स मिल जाते हैं आपको फ्रंट में। कुछ साइज़ का आपको ग्लव बॉक्स मिल जाएगा, कूल्ड ग्लव बॉक्स रहने वाला है। और यहाँ को ड्रेस है डोर इस कार का, डोपन हो गया पैनल ब्लैक फिनिश का, पावर विंडो कंट्रोल है, बाउट स्पेस, डॉक्यूमेंट स्पेस और स्पीकर रूम मिल जाएगा आपको इस कार में। लेग रूम और हेड रूम में बिल्कुल भी कमी नहीं है, काफी spacious कार का कैबिन रहने वाला है। और लास्ट में बैठे उस तरह का लेगा डैशबोर्ड इस कार का, उस तरह का व्यू आता है सनरूफ का। फ्रंट में एडजस्टेबल हेडरेस्ट और आपको बैक में भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएँगे। यहाँ पर हो गया grab handle, piano black finish मिल जाएगी आपको यहाँ पर। ये डी वेंट्स हो गए, यहाँ पर आपको दो चार्जिंग सॉकेट मिल जाएँगे, टाइप सी में रहेगा, उतने साइज़ हो गया हम। और अंदर थाई सपोर्ट भी आपको इस कार में काफ़ी बढ़िया दिया जाता है। ओवरऑल कुछ तरह इस कार का बोक जो भी फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर और एक्सटीरियर मिल जाते हैं उन्हें आपको सभी दिखा दिए हैं। जैसे आपने देखा फीचर वाइज पूरी गजब रहने वाली, क्योंकि टॉप मॉडल है इस गाड़ी का, किसी भी तरह की आपको फीचर में कमी नहीं लग रही होगी। अगर आप कोई ऐसी गाड़ी देख रहे हैं पंद्रह लाख रुपए के प्राइस जिसमें फीचर्स टॉप नोच रहने चाहिए, जैसे वेंटिलेटेड सीट्स हो गई, 360 डिग्री कैमरा हो गया, एल वी जैसे फीचर, सनरूफ जैसे फीचर, तो आप tata nexon को देख सकते हैं। और आपकी पहली प्रायोरिटी ये है कि गाड़ी सेफेस्ट रहनी चाहिए, तो आपको tata nexon के अलावा कोई भी गाड़ी इस प्राइस सेगमेंट में नहीं मिलेगी अगर आप टॉप मॉडल देख रहे हैं तो। और मेन तो इस कार के लुक्स है कितने बढ़िया लगते हैं जब इस कार के एल ई डी आर और L E tail light on हो जाती है और फीचर लोडेड भी है। जैसे मैंने आपको बताया इस कार का एक लोअर वेरिएंट आता है जो कि फ्यूल लेस वेरिएंट है, उसमें आपको एक्सटीरियर से तो कोई भी डिफरेंस नहीं लगेगा, पर लेकिन इंटीरियर में काफी डिफरेंस रहता है। जैसा आपको उसमें दो ट्वीटर एक्स्ट्रा मिल जाएँगे, वेंटिलेटेड सीट जैसे फीचर्स हो गए, और को ड्राइवर साइड आपको ड्राइवर सीट एडजस्टमेंट का फीचर मिल जाएगा। और इसके अलावा काफी और बढ़िया फीचर्स आपको इस कार में दिए गए। अगर आपको ये वाले फीचर्स वर्थ इट लगते हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज के प्राइस में, तो आप उस वाले वेरिएंट की साइड जा सकते हैं। वरना फिर इस कार का जो क्रिएटिव वेरिएंट है वो सबसे ज्यादा Value For Money है, जो क्रिएटिव प्लस वेरिएंट हो गया, उसमें आपको एल वी जैसे फीचर्स मिलने स्टार्ट भी हो जाते हैं, देखने में काफी बढ़िया लगती है वो कार। और डार्क एडिशन की तो बात अलग ही रहने वाली है, पूरी गजब लग रही है इस कलर में गाड़ी। nexon के फैन बस इसी बात का इंतजार कर रहे थे कब tata nexon का डार्क एडिशन लॉन्च करे, क्योंकि जो बात nexon की ब्लैक कलर में आ रही है ना वो व्हाइट कलर में नहीं है। तो चलिए फिर आपको इस कार की किसी और वेरिएंट की वीडियो देखनी है, किसी और कार का बुक राउंड देखना है तो आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं। फ्यूचर में ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।